कल है अक्षय तृतीया और उसके लिए मेरे सारे यूट्यूब फैमिली को अक्षय तृतीया की बहुत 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 शुभकामनाएँ। तो कल के लिए कैसे विधि करनी है और कैसे ही पूजन की सामग्री को एकत्रित करना है तो उसके लिए मैं यहाँ पर वीडियो लेकर के आई हूँ, जिससे आप अपनी पूजा में क्या क्या चीज़ें लेनी है क्या क्या लेनी चाहिए, वो सब आप अपनी पूजा में शामिल कर सकें। तो यहाँ पे मैंने एक ली है प्लेट, जो भगवान जी के लिए मैं अर्पित करूँगी, जिसमें भगवान जी की सारी पूजन सामग्री रखूँगी। और उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है मिट्टी का कलश, जिसमें कि पानी भर करके, जल भर के आपको मंदिर में ज़रूर से ज़रूर दान करना है, क्योंकि अक्षय तृतीया के दिन दान करने से जो है बहुत ज़्यादा फल मिलता है और कभी भी फल जो है वो ना मिले ऐसा हो ही नहीं सकता है। तो इसलिए हमें मिट्टी का कलश लेना है, उसमें जल भर के हमें मंदिर में ज़रूर से ज़रूर दान करना है। और बाकी जो आपके पास जितने भी चार आपको लोटे हों या फिर कलश हो या फिर आपके पास ग्लास हो तो चारों कलश चारों कोनों के लिए आपको लेना है। उसके बाद तो सबसे पहले हमें गणेश जी की पूजा करनी होती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है। गणेश जी के बिना हमारी कोई भी पूजा सफल नहीं होती, क्योंकि वही हमारी पूजा के जितने भी विघ्न होते हैं, जितनी भी गलतियाँ होती हैं, उन सबको संभाल लेते हैं। और कल अक्षय तृतीया है तो लक्ष्मी जी की बात ना हो तो ऐसा हो ही नहीं सकता है। तो इस दिन हम लक्ष्मी नारायण की भी पूजा करते हैं, क्योंकि कहा जाता है कि इसी दिन लक्ष्मी नारायण का विवाह भी हुआ था, तो इसीलिए लक्ष्मी नारायण की पूजा भी करनी चाहिए। उसके बाद हमने लक्ष्मी नारायण को और भगवान जी को चढ़ाने के लिए चने की दाल, हल्दी की गांठ और इलायची और कौड़ियाँ वगैरह रखनी है। उसके बाद हमने यहाँ पे लिया चंदन, रोली, जौ, कलावा और मीठे के लिए मीठा भी लेना है हमें, क्योंकि भगवान को मीठा अर्पित ज़रूर करते हैं अगर जब भी हम पूजा करते हैं। और आटा लेना है चौक पूरने के लिए, जिसमें आप भगवान जी को विराजमान कर सके कल के लिए। और यहाँ पे दिया लिया है मैंने और माचिस लेनी है और धूप ज़रूर दिखानी है उनको। और यहाँ पे फूल भी लेने हैं, फूल चढ़ाने के लिए भगवान को। कहा जाता है कि इस दिन हमें मीठे में खीर ज़रूर बनानी चाहिए, क्योंकि लक्ष्मी माता को खीर अत्यंत प्रसन्न थी, अत्यंत उनको बहुत ज़्यादा अच्छी लगती थी, वो अत्यंत प्रिय थी उनके लिए। तो हमें खीर ज़रूर बनानी चाहिए, वो भी केसर और इलायची की ख़ास तौर पे। उसके बाद मैंने यहाँ पे गुड़ रखा है तो गुड़ भी ले लेना है। और जो भी आपके पास ऋतुफल हो उन सबको भगवान जी को चढ़ाना है, क्योंकि ऋतुफल होते हैं वो भगवान जी को बहुत प्रिय होते हैं। और तो हमें वो सारे ऋतुफल भी जो हैं वो ले लेने हैं। और इस दिन जो पूजा में जो मिष्ठान बनता है वो सफ़ेद रंग का आप ले तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। और आपके पास सोना या चांदी आप जो भी ख़रीदते हैं उसकी पूजा भी ज़रूर करें, वो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। अक्षय तृतीया बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है हमारे हिंदुओं के हिसाब से। इस दिन बहुत ज़्यादा पूजा पाठ करनी चाहिए, दान पुण्य करने चाहिए, क्योंकि इस दिन क्या होता है कि कभी भी जो भी हम पुण्य कमाते हैं वो कभी भी व्यर्थ नहीं जाता है, हमें उसका फल अवश्य ही मिलता है।
और हमें लक्ष्मी जी को चढ़ाने के लिए श्रृंगार का सामान चढ़ाना चाहिए, दक्षिणा देनी चाहिए, आपका हो सके तो आप उनको साड़ी भी अर्पित कर सकते हैं। तो ये सारी जितनी भी है यहाँ पर सामग्री मैंने रख दी है तो इसी तरीके से इनका पूजन करना है। तो अक्षय तृतीया पर यह बोला जाता है बहुत सारी पौराणिक कथाएँ होती हैं तो वो भी मैं आप लोगों के साथ किसी भी।